इंडियन क्रिकेट में युबराज सिंग किसी परिचे के मोहताज नहीं है वहीं अब वर्ल्ड क्रिकेट शुभमन गिल को भी जानने लगी है बीते कुछ ही महीनों में शुभमन गिल टीम इंडिया के लिए तीनों फॉर्मट में एक स्पेशल खिलारी बन चुके हैं और उनके ऐसा बनने में युबराज सिंग का बहुत बरा योगदान है अब जबकि युबराज सिंग पिछले कई सालों से टीम इंडिया का हिस्सा नहीं है तो आखड कैसे वह शुभमन गिल का हेल्प कर रहे हैं क्या युबी पाजी गिल को कोई स्पेशल कोचिंग दे रहे हैं या वजह कुछ और है क्यों शुभमन गिल युबराज सिंग को अपना गुरू मानने लगे हैं क्या है इन दोनों के बीच की केमेस्ट्री आईए आपको बताते हैं आज के इस वीडियो में हलो एंड नमसकार मेरा नाम है प्रशान्त और आप देख रहे हैं बेजोर क्रिकट का यूट्यूब चैनल साल 2022 के अगस्त महिने में जब भारतिय टीम जिमबवांबे के दोड़े पर तीन वंडे मैचों के स्रीज खेलने गई थी उसमें शुबमन गिल भी थे और वह उस स्रीज में एक ओपनिंग बल्ले बाज की हैसियत से खेल रहे थे इस स्रीज के तीसरे और आखरी मैच में शुबमन गिल ने शतक लगाया और टीम को जीत दिलाई वंडे में बेहतरीन शतकीय पाड़ी खेलने के बाद गिल ने पुर्व दिगज और डॉंडर युबराज सिंग की सलाह को याद किया गिल ने बताया कि युबराज सिंग ने उन्हें कहा था कि करीज पर जमने के बाद अंत तक बल्ले बाजी करने का प्रιαस करो युबराज की यह सलाह गिल के काफी काम आई और वह उस मैच में संतानवे गंद में 15 चौकों और एक छक्के की मदद से 130 रनों की पारी खेली जिससे भारत ने जिम वामबे को 13 रनों से हरा कर स्रीज में 3 जीडों से क्लीन स्वीप किया शोहमन गिल के इस पारी को युबराज सिंग समेत टीम इंडिया के कई पुर्व दिगजों ने भी खूब सराहना की लेकिन ये कहानी की शुरुवात नहीं थी इसकी शुरुवात करीब 4 साल पहले चंडिगड में ही हो गई थी ये बात तो हम सभी जानते ही हैं कि शोहमन गिल पंजाब से आते हैं और स्टार और युबराज सिंग भी वहीं से बिलॉंग करते हैं ऐसे में जब शोहमन गिल पंजाब के लिए घरेलू कृकेट खेल रहे थे उस समय युबराज सिंग और हरभजन सिंग जैसे सिनियर प्ल लरके में घजब का potential है और अगर इसे सही guidance मिले तो यह बहुत दूर तक जा सकता है जब शुबमन गिल यूबी पाजी को अपना गुरू बना ही चुके थे तो यूबी पाजी को भी उसे अपना चेला बनाने में कोई दिक्कत नहीं था सब कुछ अच्छा चली रहा था कि उसी वक्त देश और दुनिया में लोकडाउन लग गया लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे थे ये शुबमन गिल के लिए अच्छा मौका था अपने गुरू से धेर सारे गुरू मंत्र सीखने का और वह ऐसा किये भी वह लोकडा अपना मेंटॉर और गुरू बताया आप एक बात को और नोटिस किये होंगे कि शुबमन गिल के बल्ले पर एक अजीब सा लोगो लगा होता था वो कोई आम लोगो नहीं है बलकि युबराज सिंग के फांडेशन यूवी कैन का एक लोगो है जिसे शुबमन गिल अपने श हिसाब से शुबमन गिल एक रेयर टैलेंट है जिसे भरपूर मौका मिलना चाहिए और यूवी पाजी के इस बात से हम सभी इत्तिफाक भी रखते हैं अगर आप शुबमन गिल के पूरी कहानी को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो में उपर के आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं अगर आपको भी शुबमन गिल एक स्पेशल टैलेंट लगते हैं तो हमें कॉमेंट बॉक्स में लिख कर बताईए यह वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो बेजोर क्रिकेट क को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल यानी की घंटी के बटन को जरूर दबा दीजिए हम जल्दी मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो के साथ